नमस्कार दोस्तों स्वागत है आप सभी का हमारे इस चैनल गरुर धर्मार्थ पर 10 जुलाई 2023 सावन के पवित्र महीने के पहले सोमवार के दिन एक लोटे जल में यह गुप चीज डाल करके भगवान भोलेनात के मंदिर में शिवलिंग पर कर देना अभिशेक जीवन के हर से मिल जाएगी आपको तुरंत मुक्ती खुशियों से भर जाएगा आपका घर आपकी हर मनोकामना होगी पूरी दोस्तों सावन का पवित्र महीना 4 जुलाई 2023 से शुरू है इसका समापन 31 अगस्ट 2023 को होगा मलमास लगने के कारण सावन का पवित्र महीना इस बार पूरे 69 दिनों का होगा ऐसा अध्भुत और शुभ योग पूरे 19 साल बाद आया है इस बार सावन के पवित्र महीने का पहला सुमवार वरत 10 जुलाई 2023 को पढ़ने जा रहा है जिसका करोडो शिव भक्त बैसबरी से इंतजार कर रहे हैं और अगर इस दिन शिव पुरान के अनुस हैं तो आपके जीवन की कितनी बड़ी परेशानी हो कितना ही बड़ा दुख हो और कितनी बड़ी समस्या हो हर प्रकार की बाधाओं से आपको हाथों हाथ मुक्ती मिल जाएगी आपकी कोई मनोकाम ना हो वो भोलेनात बाबा के आशिरवाद से जरूर पूरी होगी दोस्तों साबन के पवित्र महीने के बारे में हमारे वेद पुराणों में कहा गया है कि इस महीने का नियंतरन भगवान भोलेनात के हाथ में है जो भी व्यक्ती इस महीने भगवान भोलेनात के सामने अपनी जोली फैलाता है भगवान भोलेनात उस व्यक्ती की जोली मिलेगा, कहा जाता है, दोस्तों की इस महीने की गई पूजा साधना क्रिया से आपके जीवन के समस्त प्रकार के जो कष्ट होते हैं, वो जड़ से नश्ट हो जाते हैं, कि पवित्र महीने के दौरान अगर आप सिर्फ सुमवार का वरत ही रखना है, तो माना जाता है, इससे आपको मोक्ष की प्राप्ती होती है, माना जाता है कि भगवान भोलेनात के आशिरवात से आपको स्वर्ग में भी जगह मिलती है, इसलिए दोस्तों सावन के पवित्र महीने के दौरान आपने देखा भी होगा, जितने भी शिव भक्त होते हैं, वो भगवान भोलेनात के लिए सोमवार के वरत करते हैं। दोस्तों शायद ये बात। वो जरूर ही पूरी होगी कहा जाता है। दोस्तों देवों के देव भगवान भोलेनाथ अपने भक्तों की थोड़ी सी पूजा से प्रसन्न हो जाते हैं। और अपने भक्तों को तुरंत ही वर्दान दे देते। माना जाता है कि अगर आप महाशिवरात्री हो गई, सावन का पवित्र महीना हो गया या सावन के सुमवार हो गए, इस दिन कोई भी उपाय पूजा पाठ भगवान भोलेनाथ के सामने करेंगे, तो भगवान भोलेनाथ अपने दोनों हाथों से आप पर कृपा बरसाएंग उसके बाद जैसे ही आपकी मनोकामना हो जैसे मान लीजिए आप लंबे समय से जॉब की तयारी कर रहे थे, आपकी जॉब लग जाएगी, आप कोई बीमारी से ग्रसित थे, उस बीमारी से आपको मुक्ती मिल जाएगी, आपका व्यापार चल पड़ेगा, आपके जीवन मे धन आना शुरू हो जाएगा, और आप अपने जीवन में बहुत तरक्की करेंगे, बहुत ही आगे, इसलिए दोस्तों आज जिन उपायों के बारे में हम आपको बताने जा रहे हैं, वो बड़े सरल से उपाय हैं, जिसमें सिर्फ आपको इस सावन के सुमबार के दिन एक सा धारन से लोटेंगे, वह गुप चीज डाल करके भगवान भोलेनात के मंदिर जाना है, और शिवलिंग पर विधी विधान से जलाभिशेक करना है, और इतना भर अगर आपने कर लिया, तो फिर आपके जीवन में कभी भी आपको परेशानी का सामना नहीं करना पड़ेगा और एक बात का ध्यान रखिएगा, दोस्तों भगवान भोलेनात में अगर किसी व्यक्ति को आशिरवात दे दिया, तो उस व्यक्ति का साक्षात काल भी आकर कुछ नहीं बिगार सकता है, इसलिए अगर आप चाहते हैं कि भगवान भोलेनात की कृपा आप पे और आपके प आप अपने जीवन में जिस कार्य को भी शुरू करें, उस कार्य में आपको सफलता प्राप्त हो, तो दोस्तों पूरी सच्ची श्रद्धा और पूरे विश्वास के साथ इस वीडियो को लाइक कर दीजिए और कमेंट बॉक्स में तुरंत दीजिए ओम नमा शिवाय, हरहर महादेव, अब दोस्तों इस वीडियो में हम आपको बताएंगे कि भगवान भोलेनाथ के मंदिर जाने से पहले आपको आपने एक लोटे जल में वक्त कौन सी ऐसी गुप्त चीज है जिसको मिलाना है और भगवान भोलेनाथ के मंदिर जाकर के अभिशेक करना है लेकिन सबसे पहले इस बात का ध्यान रखिएगा भगवान भोलेनाथ ऐसे भगवान है जो किसी भी व्यक्ती की हलकी सी पूजा से तुरंत प्रसंद हो जाते हैं और उस व्यक्ती को वर्दान दे देते हैं लेकिन अगर आप ऐसी कोई गलती करते हैं जो भगवान बहुत ही क्रोधित भी हो जाते हैं। कहने का मतलब यहा है कि जब भी आप शिवलिंग पर दूध चढ़ाते जाते हैं, दही चढ़, आने जाते हैं या पानी चढ़ाने जाते हैं, तो एक बात का विशेश करके ध्यान रखियेगा। भगवान भोलेनाथ और माता पार्वती जी का वास होता है। इसलिए जब भी आप लोग कोई भी पूजापाथ भगवान भोलेनाथ के मंदिर जाकर के शिवलिंग के सामने करें, तो आपका मोह उत्तर की ओर होना चाहिए। अब हम इस वीडियो में बताएंगे कि इस सावन क पवित्र महीने के दौरान सोमवार के दिन जो आप लोग भगवान भोलेनाथ के मंदिर जाएंगे जहाँ पर आपको। भगवान भोलेनाथ का अभिशेक करना है, तो उस लोटस में आपको कौन सी गुपता चीज मिलनी है। शिव पुरान के अनुसार इसलिए हर उपाय को कहीं पर लिख लीजिए क्योंकि यह उपाय जैसे ही आप इस सोमवार के दिन करेंगे, इसका पलट करके आपको लाभ मिलेगा। और अभी तक आपने वीडियो लाइक नहीं किया है। वीडियो को लाइक कर दीजिए कमेंट बॉक्स में हर हर महादेव लिखना मत देखिए मान लीजिए आप अपने जीवन में बहुत ही तकलीफ में हैं, बहुत ही परेशानी में हैं और समस्याओने आपको घेर लिया है, आपको मानसिक कष्ट है, शारिरिक कष्ट है, आपको किसी ऐसी। परेशाना है, नहाना है, धोना है, एक तामबे का लोटा लीजिए, उसमें गंगा जल भर लीजिए, आपको एक चुटकी भस्म इसमें डालनी है, देखिए भगवान भोलेनात को भस्म भी लगाई जाती है, और भस्म अर्पित भी किया जाता है, शिवलिंग पर तो आपक एक चुटकी भस्म डालनी है, भस्म डालने के बाद भगवान भोलेनात के मंदिर जाना है, शिवलिंग के सामने बैठना है, और मुह उत्तर की ओर करके यही जल भगवान भोलेनात के शिवलिंग पर अर्पित करना इतना भर अगर आपने इस जुलाई 2023 सावन के पहले सुम पारन मिल जाएगा, ये एक महा उपाय है, इस उपाय को करना मत भूलिएगा, अब मान लीजिए दोस्तों आपके जीवन में आप आर्थिक कष्ट फन से हुए हैं, कहने का मतलब ये है कि आपके पास पैसा तो आता है, लेकिन पैसा रुकता नहीं, आपके उपर ऐसा कोई गया है जिसकी वजह से आपके पास पैसा रुक नहीं रहा है, और वो भी फिजूल खर्ची में उर जा रहा है, तो आपको क्या करना चाहिए, एक महा उपाय बताया गया है, हमारे शिप पुरान में वही उपाय हम आपको बताने जा रहे, इस उपाय को अगर आपने सही तर पेड़ होता है, दोस्तों माना जाता है, यहां एक ऐसा पेड़ होता है, जिस पर भगवान भोलेनाथ और माता पार्वती जी का साथ में वास होता है, आपको, शमी के पेड़ के पास जाना है, और एक पत्ती तोड़ लेनी है, उस पत्ती को इसी गंगाजल में डाल दीजि तो आपके जीवन के आर्थिक कष्टों से आपको मुक्ती मिल जाएगी और आपके जीवन में धन रुकेगा भी टिकेगा भी और उसमें वृद्धी भी होगी इसी तरीके से मान लीजिए आपके घर पर बहुत लड़ाई जगडा ग्रहतलेश होता है। एक शुद्ध गंगाजल लीजिए उसमें दो-चार गूंद आप लोगों को गन्ने का रस मिलाना है और इसी से भगवान भोलेनात का अभिशेक इस 10 जुलाई 2023 के दिन करना है। इतना भर अगर आपने कर दिया तो मान के चलिए आपके घर पे जो लड़ाई जगडा घर है त बनी रहेंगी दोस्तों आगे बढ़ने से पहले आपसे निवेदन था विडियो लाइक करना मत भूलिएगा अब मान लीजिए आप लंबे समय से बीमार चल रहे हैं आप बहुत परिशान हैं अपनी बीमारी से आप अपनी बीमारी का इलाज भी करा चुके हैं लेकिन आप ये देख रहे हैं कि आपको कोई लाब नहीं मिल रहा है तो दोस्तों समझ जाएए आपके उपर कोई दोश लगा हुआ है और अगर आप ऐसे दोश से मुक्ती पाना चाहते हैं तो आपको 10 जुलाई 2023 के दिन कच्चे चीनी मिलाकर के भगवान भोलेनात के मंदिर जाना है शिवलिंग पर अभिशेक करना है और इतना भर कर दीजिए सिर्फ एक दिन यह उपाय करके देख लीजिए और आप खुद देखेंगे कि भगवान भोलेनात की क्रिपा से आपकी बीमारी आपको छोड़ करके चली जाएगी अब मान लीजिए आपका व्यापार पूरी प् दोस्तों इस उपाय में सिर्फ गंगाजल ही आपको प्रयोग करना है गंगाजल लीजिए एक लोटा उसमें 108 चावल के दाने डालिए और इससे भगवान भोलेनात के मंदिर जाकर के शिवलिंग पर अभिशेक कीजिए इतना भर करने के बाद हिया देखेंगे कि भगवान भोलेनात के आशिरवात से आपका व्यापार चल पड़ेगा अब दोस्तों मान लीजिए आपकी जॉब नहीं लग रही है आप इस चीज को करके बड़ा परेशान है तो आपको क्या करना है आप लोगों को इस बार 10 जुलाई 2023 के दिन पहले तो सुमवार का वरत रखना है स आप लोगों को सुबह नहाना धोना है सफेद कपड़े पहने है एक लोटा शुद्ध जल लेना है उसमें 108 काले तिल के दाने डालें और इससे भगवान भोलेनात का अभिशेक करना है इतना कर दीजिए आपकी मनचाही जॉब लग जाएगी आशा है कि आज की इस प्रस्त होती मैं बताई गई जानकारी आपको अच्छे से समझ आ गई होगी